विल्कम बैक टो वो चैनल मिशन सिविल एंजिनिंग सो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा बीम डिटेल्स के बारे में कितने डाय का रेंफोर्समेंट यूज हो रहा है कितने नंबर्स अफ डाय यूज हो रहे हैं यह सारी चीजों के बारे में बताऊंगा यह हर एक एक बीम का डिटेलिंग डिफिकल्ट से डिफिकल्ट कैसे रीट करते हैं ड्वाइंग वो सारे लेक्चर्स आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा क्लियर है तो चलते हैं वीडियो में तो जैसे कि आप देख रहे हैं अभी एक इमेज है इमेज में आप देख र तो 250 हमारा क्या है हमारा width of the column है 250 और इसका जो depth है वो हमारा कितना है 450 ठीक है ये जो 450 हमारा depth है clear है depth of the beam ठीक है और 250 हमारा क्या है width है clear है अब आते है next to next हमारा क्या है next आपको चीज़ बताते है next में जैसे कि आपको बता देते हैं जैसे कि ये वाले junction पर आप देख रहे हैं यहां से जो हमारा reinforcement जो total निकल रहा है वो कितना निकल रहा है 3,16 और 2,12 का clear है अब यहां पर बोल रहा है जो 2,16 का जो हमारा reinforcement जा रहा है वो कहां तक जा रहा है और सारे डेटियल बिसिकली बताना पर रहेगा आपको जो हमारा पांच रेंफोर्स्मेंट जो निकल रहा है इस कॉलम से इस कॉलम से जो हमारा टोटल पांच नंबर आफ रेंफोर्स्मेंट निकल रहा है जो तीन सुल्ला का है और दो बारा का है वो उसका डिस्टेंस कितना ह वो कितना all through है मतलब कि पूरा यही चलेगा या फिर कौन से एक स्टॉब आ रहे हैं वो सारी चीजें आपको बताता हूं क्लियर है तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर लिखावा उपर में और लिखावा यहां पर यहां पर यहां तक का जो डिस्टेंस है इस कॉलम से लेकर यहां तक वो हमारा कितना है 800 mm क्लियर है जो हमारा दो रिइन्फोर्स्मेंट है 16 mm का वो कितना दिस्टेंस है इस कॉलम से लेकर यहां तक 800 तक आएगा क्लियर है यहां तक कुई डाउट कोई डाउट नहीं पड़े है और एक सुला जो हमारा वो क्या बोल रहा है 116 यहां तक मार्किया हुआ है क्लियर है इस कॉलम से लेकर यहां तक का डिस्टेंस हमारा कितना है 800 प्लस 500 कितना होगी हमारा 1300 यानि कि कॉलम से लेकर यहां तक का जो हमारा डिस्टेंस है वो कितना होगा 1300 mm ठीक है जो हमारा दो सुल्ला था वो कहां तक जाएगा 800 mm तक और 11 mm का जो डाया है वो कितना जाएगा एक्स्टा बार जो है वो 1600 mm सुरी 1300 mm तक जाएगा अब बात करते हैं जो हमारा main bar जैसे कि 2 बारा का बारा का जो डाया है जो 2 है वो हमारा through टी एच लिखावा टी एच का मतलब क्या होता है notation क्या है यह through है मतलब कि all through लेकिन इस beam से लेकर इस beam तक यह चीज हमारा चलेगा दो बारा का regular रहेगा clear है उपर वाला तो clear हो गया top reinforcement का कहानी top reinforcement total 5 जो हमारा column से निकल रहा है हमारा dia 5 reinforcement अलग-अलग dimension अलग-अलग dia का जैसे 16 mm और 12 mm का वो सारी चीज़े मैंने आपको बता दी top reinforcement में अगर इससे related अगर कोई doubt होगा तो comment section में जरूर पूछना हाँ तो ठीक है अब क्या हम लोग bottom reinforcement का बात करते हैं तो bottom में जैसे कि आप देख रहे हैं आप क्या बोल रहा है 200 mm का बार है हमारा और एक बारा का है जो through है मतलब कि जो bottom में जो reinforcement चलेगा वो हमारा कितना चलेगा total 3 बार चलेगा यहां से ऐसे clear है total 3 रहेगा और उसमें जो हमारा जुडाया है वो 2 सुला का है और एक 12 का है clear है यहां तो कोई doubt बहुत बढ़िया अब आते हैं इस तरफ में इस वाले कॉलम में कॉलम F के पॉइंट पे आते हैं grid F में ठीक है तो यहां पर जो कहानी क्या बोल रहा है कि यहां से जो reinforcement जो निकल रहा है इस कॉलम से वो total निकल रहा है 3 सुला और 2 बारा का जिसमें से जो 2 बारा है हमारा वो तो थू है clear है और 3 सुला का distance देख लेते हैं अब यहां पर distance बताना है कि कितने कितने दूर तक जा रहा है हमारा clear है तो जो हमारा एक सुला जो जा रहा है वो हमारा जा रहा है 1300 mm तक clear है यह सारी चीज़ें आपको देखना परेगा clear है यहां पर जैसे कि आप देख रहे है 116 डाया का लिखा हुआ है वो हमारा कितना है 13 हमें तक जो 2 12 का डाया वो तो through है clear है तो अगर यहां तक अगर आपको कोई doubt होगा एक चीज़ और बताना आपको बूल गए कि यहां पर जो आप देख रहे है LD प्लस 10D लिखा हुआ है यहां पर देख रहे है ना और यहां पर भी देख रहे है LD प्लस 10D लिखा हुआ है यह क्या है मतलब कि इसको क्या बोलते है यह basically क्या है यह development length है तो LD development length में LD मतलब क्या होता है के लेंद कितना लेंद quality in two डाय ग्लिए के लिटी को अधूर कितना किशिक्टि यह रेगर प्रपधिए यह किलिसे दी विह मों दो मरा भी ग्लिटेव अब़ार का दिकतना जाए डिय Scientology paved उतना हमारा यहां तक नीचे तक आएगा अब प्लस 10D तो इसमें प्लस 10D एड़ कर देंगा यानि कि 10 इंटू ए जो हमारा डाया का जो डाइमेंशन दिया होगा ठीक है 12 दिया हुआ तो 10 12 120 mm ठीक है यह टोटल एड़ करने के बाद इसका फिर हम लोग development length निकलेगा clear है सुझा है कि मैंने आपको बताया इसमें LD तो development length count कहां से करते हैं यह जिस तो मैंने बताया नहीं आपको इस वाले column से यहां से इस point से आप जो देख रहे हैं जो column का starting point है यहां से लेकर नीचे तक का हम लोग development length बोलते हैं clear है यहां से count करते हैं तो इसका cut length निकालके आपको next आने वाले वीडियो में आपको cut length निकालके बताएंगे कैसे इस बीम का cut length कैसे निकालते हैं clear है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like करना share करो और subscribe करो हमारे channel को thank you